हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और वेलकम है आपका मेरे चैनल Workingwomanskitchen में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ beef boti fry की रेसिपी। तो इस बकरीद में आप अपने मेन्यू में कुछ जूसी और स्पाइसी सा अगर ऐड करना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ऐड करें। तो चलें शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने ½ kg beef ले लिया है और इसको देखिए इस तरह से इसके पीसेस को छोटा-छोटा कट कर लिया है। बहुत बड़े या बहुत छोटे पीसेस नहीं होने चाहिए। अब एक प्रेशर कुकर आपको ले लेना है और इसमें आपको ये जो बीफ को मैंने वॉश करके रखा हुआ था इसको मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है और इसमें मैंने डाल दी है एक बड़े साइज़ की प्याज और इसको मैंने रफली चॉप कर लिया था। साथ ही में मैंने एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है और ½ cup पानी डाल के आप इसको मिला दीजिए। और मिलाने के बाद इसमें आपको लिड लगाना है। लिड लगा के आप कम से कम चार विसल आने तक के इसको पका लीजिए। मीडियम फ्लेम पे विसल लीजिएगा ताकि ये जो बीफ है वो अच्छे से टेंडर हो जाए। चार विसल आ चुकी हैं तो आप ये देखिए जो बीफ है वो दिख रहा है कि काफ़ी हद तक के टेंडर हो गया है, लेकिन पानी देखिए अभी भी है इसमें। तो अब इस पानी को हमें ड्राई करना रहेगा। तो जल्दी से आप हाई फ्लेम पे इस पानी को ड्राई कर लीजिए, क्योंकि पानी के ड्राई होते होते भी ये जो पीसेस हैं ये और सॉफ्ट हो जाएंगे। इसीलिए मैंने आपको चार विसल तक ही लेने को ही बोला था ताकि बहुत ज़्यादा ये सॉफ्ट नहीं हो, वरना तो फिर इसको पानी को ड्राई करने से ये जो पीसेस हैं ये टूटने लगते हैं। तो अब देखिए ये जो पीसेस हैं ये ड्राई हो चुके हैं पूरी तरह से, इसमें आपको नीचे पानी नहीं दिख रहा होगा और ये रेडी हो गए, इनको हटा लिया। अब मैं मसालों को आपको दिखाती हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च ली है, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक चम्मच ये बारीक कुटा हुआ खड़ा धनिया लिया है, एक चम्मच Garam Masala ऐड किया है, एक चम्मच Chat Masala और वन फोर टीस्पून के करीब Food Color है। Food Color optional है, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं वरना तो स्किप कर सकते हैं। अब इन सारे मसालों को एक साथ एक बर्तन में निकाल लेना है। इसमें ऐड कर देना है आपको दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसके साथ ही मसालों को मिला देना है। मिलाने के बाद अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी नींबू का रस। तो मैं यहाँ पर एक पूरे नींबू का रस ऐड कर रही हूँ, इससे थोड़ा सा खट्टा हो जाएगा टेस्ट में। और अब इनमें बोटियों को ट्रांसफ़र कर देना है। बोटियों को मैंने ठंडा कर लिया है तो उसके बाद ट्रांसफ़र किया है, तो आप इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखें, बोटियाँ बहुत गर्म नहीं होनी चाहिए। तो अब इनको बोटियों को ये जो मसाला तैयार किया है इसे मैरिनेट करना रहेगा, तो पूरे अच्छे से कोटिंग कर देंगे। तो इसको मैं अच्छे से मिला के आपको दिखाती हूँ।
इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, इसी तरह से ही आपको मिलाते जाना। और ये देखिए मसाला बिल्कुल मिल के तैयार हो गया है, बोटियों में पहुंच गया है। अब इन्हें हमें फ्राई करना रहेगा, तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई को चढ़ा दिया है गैस पर, उस पर मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया। गर्म करने के बाद अब मैंने इसमें एक एक बोटी के पीसेस उठा के इनमें डालना शुरू कर दिया है। तो जितने पीस एक बार में आ जाएंगे इनको हम लोग डाल देंगे और डालने के बाद फिर अब हमें इनको फ्राई करना रहेगा। तो अच्छे से क्रिस्पी होने तक इन्हें फ्राई करना है। आप पहले एक साइड से थोड़ा सा होने दें, उसके बाद ही पीसेस को टर्न करें। बहुत जल्दी जल्दी टर्न नहीं करें, वरना तो ये फिर अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएंगी और ऊपर की जो लेयर है वो क्रंची नहीं बनेगी। तो अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा ये क्रंची बने तो इनको आप थोड़ा सा एक साइड से पहले फ्राई हो जाने दें, उसके बाद ही आप दूसरी तरफ टर्न करें। तो देखिए एक तरफ से फ्राई हो गए थे, इसलिए मैंने दूसरी तरफ भी टर्न कर दिया। अब इसी तरह से दो तीन बार इनको पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है, जब तक कि ये ऊपर से इसकी लेयर क्रंची ना दिखने लगे। तो ये देखिए पीसेस जो हैं वो अच्छे से फ्राई हो गए हैं और अब इनको हमें ऑयल से निकाल लेना है। और इसके बाद बाकी जो बचे हुआ बैच है, मतलब जो पीसेस बचे हैं उनको भी जैसे हम लोगों ने फर्स्ट स्टेप में पीसेस को फ्राई किया था इसी तरह से इसको भी हम लोग फ्राई कर लेंगे। तो बाकी बचे हुए पीसेस भी मैं ऑयल में ऐड कर दे रही हूँ और अब इसके बाद इनको भी हम लोग फटाफट से फ्राई करके निकाल लिए हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने एक बड़े बर्तन में निकाला है ताकि ऊपर से हम लोग इसमें थोड़ा सा Chat Masala ऐड कर सकें। थोड़ा थोड़ा सा Chat Masala डालने के बाद आप इनको मिला दीजिए और ये गर्मा गर्म बहुत ही crispy juicy beef boti fry ready हो गई है। वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching this video.